हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Rajasthan Academy पे। जैसे आपको पता है, हम लोग रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। आज के इस वीडियो में हम rajasthanuniversity का जो रिज़ल्ट आया है उसके बारे में जानेंगे कि उसको कैसे डाउनलोड करना है, कैसे चेक करना है। आपको सबसे पहले आपको क्रोम ओपन करना है, उसमें आपको सर्च करना है rajasthanuniversity। ये rajasthanuniversity की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पे जाने के बाद आप जैसे देख पा रहे हैं आपके सामने पेज ओपन होगा। इसके अंदर आपको जाना है uratpg 2022 एंड 23। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आएगा डाउनलोड योर कार्ड एंड जो डेट शेड्यूल है वो सब। सबसे पहले आपको साइन, जैसे आपने मोबाइल से लॉगिन किया था वो मोबाइल नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है। इससे आपको आपका रिज़ल्ट आपके सामने शो होगा। अब जैसे आपका रिज़ल्ट आप देख पा देख लिया होगा आपने, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि रिज़ल्ट की डिक्लेयर डेट 30 अगस्त थी, जो कि इवनिंग में हम लोग को रिज़ल्ट मिल गया अपना। इसके बाद में जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की प्रोसेस, सेकंड प्रोसेस रहेगी, वो 1 सितंबर से लेके 5 सितंबर तक रहेगी। 5 सितंबर को आप रात में 12 बजे तक फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद में आप ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद में आपको जो हार्ड कॉपी है वो कॉलेज में जमा करवानी पड़ेगी। उसकी लास्ट डेट आपकी 9 सितंबर है। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं वो हम आगे देखने वाले हैं। पहले हम गाइडेंस देख लेते हैं जो ऑनलाइन फॉर्म भरना है उसके लिए। उसके लिए ये है कि आपने यदि एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है, रिज़ल्ट में आपका पॉजिटिव है, तो आपको सबसे पहले जो भी आप सब्जेक्ट चूज़ कर रहे हैं उनके आप टोटल मतलब 5 सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं प्रवेश के लिए। अभी आपने चूज़ किए उनमें आप 5 सब्जेक्ट ले सकते हैं। पर सब्जेक्ट का आपको 100 रुपये शुल्क देना पड़ेगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। आपके जो सब्जेक्ट्स रहेंगे, अब आप इसमें लॉगिन करके जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके फॉर्म में जो भी आपको मतलब एक बार चेक कर लेना है 2 बार, क्योंकि आप फीस पेमेंट करने के बाद में उसमें कुछ भी सुधार नहीं कर पाओगे। मान लीजिए आपने गलत सब्जेक्ट चूज़ कर लिया है, कोई भी प्रॉब्लम हो गई है, तो आप उसमें कोई भी सुधार नहीं कर पाओगे। और चालान कॉपी अलग से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वो आपको जब आप डॉक्यूमेंट जमा करवाओगे हार्ड कॉपी तो उसमें काम आएंगे। अब जैसे इसमें भी डेट दी हुई है कि आप 1 सितंबर से लेकर 5 सितंबर तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और सोलह सितंबर सॉरी 9 सितंबर को आप शाम को चार साढ़े चार बजे तक डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं।
अब जैसे आपको पता ही है कि इसमें आपकी यूनिवर्सिटी राजस्थान रहने वाली है और आप जो भी फॉर्म आपने पीजी के दिए हैं, जैसे अब आप एमए कर रहे हैं तो एमए के अंदर आप किस सब्जेक्ट में एमए करना चाहते हैं, उसमें आप पांच सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। आप एम कॉम कर रहे हैं तो एम कॉम कौन से एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट से करना चाहते हो, उनके अंदर आप चार से पांच ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं कि मुझे इनमें करना है, तो जिसमें नंबर आएगा उसमें आपको सीट मिल जाएगी। बट आपको पर्टिकुलर पता है कि आपको इसी सब्जेक्ट में करना है, अदरवाइज़ नहीं करनी है rajasthanuniversity से, तो आप एक ही सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करें। चलो अब बात करते हैं जो हार्ड कॉपी आपको जो डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने हैं यूनिवर्सिटी के अंदर वो कौन-कौन से हैं। तो उनके अंदर सबसे पहले है आपकी टेंथ की मार्कशीट, फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट, फिर आपने जहाँ से भी यूजी की है, बैचलर डिग्री है, वो आपको चाहिएगी। बैचलर डिग्री की मार्कशीट तीनों ईयर की रहेगी तो आपको लगानी रहेगी। फिर उसके बाद में आपको स्पेशल कैटेगरी में है, जैसे आप एस सी एस टी में या ओ बी सी के अंदर या ई डब्ल्यू एस के अकॉर्डिंग आपने अप्लाई किया है फॉर्म, तो उस कैटेगरी में आप आते हैं तो आप वहाँ उसके अकॉर्डिंग ही फॉर्म भरें। वो डॉक्यूमेंट आपको साथ में लगाना पड़ेगा जो आपने फॉर्म के अंदर सबमिट किया है। उसके बाद में आपको जो भी आपने कुछ एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट लगाए हैं जिसमें कि एन एस एस या कुछ सर्टिफिकेट है, तो वो भी आप साथ में आपको देने होंगे। इसके साथ ही आपने जो भी प्रोग्राम के लिए आपने चालान कटवाया है वो चालान की ओरिजिनल रिसिप्ट आपके लगेगी। तो आपको चालान पे करते समय आपको चालान की रिसिप्ट डाउनलोड करनी है, उसका प्रिंट आउट निकलवाना है याद रख के। और ये सब डॉक्यूमेंट आपके 9 सितंबर तक यूनिवर्सिटी में सबमिट हो जाने चाहिए। ये 1 सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगे सबमिट होना, तो आप उनको जाके सबमिट करवा दें। अदरवाइज़ आपके डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं होंगे तो आपका फॉर्म कैंसिल हो जाएगा और फिर आपका एडमिशन रह जाएगा। फिर सेकंड वो लिस्ट आएगी जो बच्चों का मतलब नंबर नहीं आया अभी कट ऑफ के अकॉर्डिंग, उनको वो मौका मिलेगा। Thank you for watching. कोई।